YouTube Go YouTube का लाइटर वर्जन है, जो अब बंद होने वाला है। तो हम क्या करें इसमें? आपको मैं बता दूं कि YouTube Go Android Go के साथ लॉन्च किया गया था। अब तक तो YouTube पल्ले नहीं पड़ रहा था हमारी, अब ये Android Go क्या आ गया? तो Android Go ऐसे फ़ोन्स में यूज किया जाता है जिनकी रैम दो जी बी या उससे कम है, लेकिन आजकल तो बेस वेरिएंट ही चार जी बी रैम के आते हैं। तो क्या Android Go ख़त्म हो चुका है और अब YouTube Go भी ख़त्म हो जाएगा? ये तो वीडियो देखकर ही पता चल पाएगा। अब वीडियो लाइक तो कर ही सकते हो और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो। सबसे पहले बात करें Android Go आया कब था, तो 2017 जब एंड्रॉयड ओरियो का लाइटर वर्जन बनाया गया था। अब नाम से ही आपको पता चल रहा है कि इसमें कस्टमाइजेशन एंड फीचर्स कम मिलेंगे। एंड्रॉयड ऐप सब चलेंगे लेकिन उनमें से फीचर्स कम कर दिए गए हैं और लाइट वेट वर्जन एक फ़ोन को रन करने के लिए फास्टर बनाने के लिए ऐसा किया जाता है। अब इन फ़ोन्स में जो ऐप्स आती थी वो इस तरीके से डिज़ाइन की गई थी कि लो एंड हार्डवेयर ईजिली से इन्हें चला पाए। कुछ ही लिमिटेड फीचर्स इनमें मिलेंगे, लेकिन इसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट भी आपको देखने को मिला था, वो है एंट्री लेवल smartphone का डबल प्रोडक्शन, जिससे लोगों को और ज़्यादा सस्ते फ़ोन्स देखने को मिलने लगे और जिनमें डाटा कंजप्शन तो कम होता ही था, साथ में लो एंड फ़ोन्स में पावर एफिशिएंसी भी देखने को मिलने लगी, जिससे फ़ोन हैंग नहीं होते थे। ऐसा ही YouTube Go को लेकर भी कहा जाता है, जो काफ़ी हद तक सही भी है या शायद नहीं, क्योंकि मोटा भाई ने तो डेटा की लिमिटेशन ही पार कर दी। इंडिया की अगर बात करें तो इंडिया को इंटरनेट यूज़ करना ही मोटा भाई ने सिखाया है, लेकिन पहले मैं खुद सौ एम बी का पैक लेता था जो बहुत दिनों तक चलाना पड़ता था, लेकिन अब टू जी बी रैम का दिन का भी मुझे कम लगने लगता है और प्राइस भी तो बहुत अफोर्डेबल बन गया है अब।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो?
इसलिए अब YouTube Go पर लोगों को डेटा क्यों बचाना पड़ेगा और हाई रिजोल्यूशन फ़ोन्स में 240p पर तो कुछ दिखाई भी नहीं पड़ता क्योंकि डेटा कंजप्शन ज़्यादा होगा ही, लेकिन लो एंड फ़ोन्स की स्पीड के बारे में कुछ बताया नहीं जा सकता क्योंकि वीडियो प्ले अगर करते हैं वहाँ पर तो 720p तक ही जा सकते हैं, 1080p तो बहुत कम लो एंड फ़ोन्स रन कर पाते हैं, जिससे स्पीड एंड स्मूथ एक्सपीरियंस तो आप भूल ही जाओ। जैसे कि Android Go को लो एंड फ़ोन्स के लिए डिज़ाइन किया गया था, लेकिन अब तो मीडियाटेक भी अंडर टेन के में बहुत अच्छे प्रोसेसर ला रही है और यूनी एसओसी तो पूछे ही मत। अब ये प्रोसेसर एंड्रॉयड के लेटेस्ट वर्जन को इजीली रन कर सकते हैं और रैम भी काफ़ी सारे फ़ोन्स में आपको चार जी बी देखने को मिलने लगी थी, जो शायद चिप शॉर्टेज की वजह से अब लो एंड फ़ोन्स में तीन या फिर से दो जी बी रैम देखने को मिलने लगी है। सेमीकंडक्टर सप्लाई नहीं होगी तो रैम मॉड्यूल छोटा ही रखना पड़ेगा, जो चीप भी पड़ता है और इजीली अवेलेबल भी हो जाता है, जिससे Android Go की डिमांड बढ़ जाती है। और मैंने आपको रैम वाली वीडियो में भी बताया था कि एसेंशियल रैम छह जी बी होनी चाहिए, जो कि लेटेस्ट एंड्रॉयड वर्जन को रन करने के लिए बताई गई है। अब बात करें मोटा भाई के फ़ोन्स की, जो प्रगति ओएस के साथ आता है, उसको भी लोग Android Go समझते हैं, मैं भी समझता था वो पार्टनरशिप का तो है ही साथ में, इसमें आपको गूगल ने जो वर्जन डेवलप करके दिया कंपनी को, उसे कुछ एडिशनल फीचर्स ऐड करके वे भी इम्प्लीमेंट करने पड़ते हैं, जिससे फ़ोन में एक्सक्लूसिविटी और गूगल कंट्रोल साथ में आ जाता है। अब बात करें Android Go क्या बंद हो चुका है, तो काफ़ी हद तक, क्योंकि जिन फ़ोन्स में इसे यूज़ किया जाता था गूगल तो ऐप फीचर कस्टमाइजेशन कम कर देता है, लेकिन company bloatware and third party apps उसमें भर देती है, जिससे नॉर्मल फ़ोन और Android Go में कुछ फ़र्क नहीं रह जाता है। और YouTube ऐप में भी कुछ डिफरेंट यहाँ नहीं मिलता, डेटा कंजप्शन दोनों में सेम ही होता है, जिससे प्रॉपर एंड्रॉइड फील यहाँ पर आती है जो रियल में भी रन होती है। Android Go की अगर बात करें तो जिससे अब Android Go तो देखने को मिलता है, लेकिन Android Go बेस्ड जो ऐप्स है वो डिज़ाइन की गई थी वो नहीं मिलती, क्योंकि हैवी ऐप्स को छोड़कर बाकी सभी ऐप्स एंड्रॉइड जो ईजिली रन कर सकती है। अब ऐसा क्यों हो रहा है, तो लो एंड फोन्स में हार्डवेयर एंड प्रोसेसर की अगर बात करें तो बहुत अच्छे देखने को मिलने लगे हैं, जिससे मेजर ऑडियंस को टारगेट कर पाना बहुत ईजी हो गया है और स्मार्टफोन शिफ्ट होते जा रहे हैं बजट सेगमेंट की तरफ। इससे आपको बेटर से बेटर एक्सपीरियंस कम से कम पैसों में देखने को मिलता है। अब लास्ट में बात करें YouTube Go, जो ऐप डिसकंटिन्यू कर दिया गया है और रैम रिक्वायरमेंट पेंडेमिक से पहले जैसे बढ़ रही थी, अब चिप शॉर्टेज होने से उनमें स्टेबिलिटी आ गई है। अब अगर फ्यूचर में चिप शॉर्टेज खत्म होती है तो आपको शायद 5000 के फ़ोन्स में भी चार जी बी रैम देखने को मिलने लगे, जिसे Android Go की ज़रूरत बिल्कुल नहीं होगी। लेकिन एंट्री लेवल smartphone के लिए अभी भी गूगल एंड्रॉयड 12 का जो गो वर्जन निकाला रहा है, जिससे बहुत से लिमिटेड फ़ोन्स में आपको Android Go आपको देखने को मिलता रहा है। तो यही थी वीडियो, आपको सब समझ आ गया होगा।
आपके सामने एक बड़ा सा रेड बटन है।
हाँ है, है। आ, दबा दिया आगे बोलो।